नमस्कार, कक्षा छः एक्सरसाइज तीन पॉइंट चार क्वेश्चन नंबर पाँच, इसका डी भाग हम कर रहे हैं। सतारह और अड़सठ हमें बताना है कि ये सह अभाज्य संख्याएँ हैं या नहीं है। तो आइए देखते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ लिखते हैं सतारह, यहाँ लिखते हैं अड़सठ। हम इनके सभी गुणनखंड निकालेंगे। देखिए सतारह जो है वह एक के पहाड़े में आता है, एक गुना सतारह सतारह। इसके अलावा सतारह किसी और पहाड़े में नहीं आता क्योंकि सतारह अभाज्य संख्या है। अड़सठ के जब हम अभाज्य गुणनखंड सॉरी गुणनखंड निकालते हैं तो वो होंगे एक के पहाड़े में अड़सठ एकम अड़सठ, दो के पहाड़े में चौंतीस दूनी अड़सठ, चार के पहाड़े में सतारह चौके अड़सठ। इसके अलावा अड़सठ और किसी पहाड़े में नहीं आता है। तो अब हम देखिए यहाँ लिखते हैं सत्रह के गुणनखंड, वे होंगे एक और सतारह। इसी प्रकार से अड़सठ के गुणनखंड, अड़सठ के गुणनखंड देखिए एक, दो, चार, सत्रह, चौंतीस और अड़सठ। ठीक है बच्चों, तो अब हमें देखने हैं इनके सार्व गुणनखंड। देखिए एक यहाँ भी है, यहाँ भी है। इसके अलावा देखिए यहाँ है दो, यहाँ नहीं है, यहाँ है चार, यहाँ नहीं है, यहाँ है सत्रह, यहाँ भी है, तो सत्रह भी इसमें भी है और इसमें भी है। इसके अलावा यहाँ चौंतीस और अड़सठ भी है, लेकिन वो ऊपर नहीं है। तो हमारे पास सार्व गुणनखंड आए हैं एक और सत्रह। बच्चों हमने पढ़ा था कि यदि दो संख्याओं का सार्व गुणनखंड सबसे बड़ा होगा एक, तभी दोनों संख्याएं सह अभाज्य होंगी। लेकिन यहां हम देख रहे हैं इन दोनों संख्याओं सत्रह और अड़सठ का सबसे बड़ा सार्व गुणनखंड एक नहीं है, सत्रह है। इसका मतलब ये दोनों संख्याएं सह अभाज्य नहीं हैं। तो यही हम लिख रहे हैं सत्रह और अड़सठ सह अभाज्य संख्याएं नहीं हैं। ठीक है बच्चों, आशा करता हूं ये प्रश्न आपको अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।